जिला कांगणा के अंत्रगत राजकिये वरिश माधमिक पाटशाला गेड मानघड के बच्चों ने विद्यारती वनमित्र योजना के अंत्रगत विदिक सेवा प्रादीकरन वन विभाग के संयुक प्रयासों से पोधार ओपन किया गया जिसका शुबारम सीनियर सिविल जजज श्रीमती शीतर शर्मा ने आमले का पोधा लगा कर किया इस जोरान DSP देहरा लालमन शर्मा देहरा वन विभाग के DFO राजकुमार डोगरा मुखे रूप से उपस्तित रहे इस पोधार ओपन कारेकरम में एक हेक्टेर शेतर में हरड, बेहडा, आमला, वर्जुन, सहीत, अन्य प्रजातियों के लगबग 500 से अधिक पोधे लगाए गए इस अफसर पर सीनियर सीविल जल श्री मती शीतल शर्मा ने वनों के महतव और भविश्य में पर्यावरन प्रदूशन को कम करने के लिए पेड़ पोधों की क्या भूमिका रहेगी इस बारे में विस्तार पूर्वग बताया उन्होंने स्कूली बच्चों को बताया कि जिन पोधों को वे लगा रहे हैं उनकी देखबाल का भी संकल्प ले और लोगों को भी वन सनक्षन के लिए प्रेड़ित करें वन विभाग के D.F.O. राजकुमार डोगरा ने बताया कि विध्यारती वन मित्र योजना के तहट डेहरा से पोधार ओपन कारेक्रम किया जा रहा है जिसमें स्कूल के बच्चों को पोधा के साथ कैसे कनेक्ट करें जिससे बच्चे पोधे की देखबाल करना सीखें उन्होंने कहा कि कारेक्रम में बच्चों को जागरूप किया गया विध्यारती वन मित्र योजना के तहट पोधार ओपन तयार किया जा रहा है जिसमें स्कूल के बच्चों को पोधों के साथ कैसे कनेक्ट करें कैसे बच्चे पोधों की देखबाल करना सीखें नर्शी लगाना सिखें पौदे लगाना सिखें इस बारे में ये कारेक्रम आज हमरे यहां पर किया गया है यहां एक हेक्टर क्षेतर में लगए 500 के आसपास में भीविवन परजातियों को पौदे लगाए गये हैं इन में से आमला है, भेडा है, हरड है, अर्जुन है इस प्रकार की प्रजाती में पौदे लगाए गए हैं और बच्चों को इसके बारे में मोटिवेट भी किया गया, ताकि विश्य में बच्चे अपने स्कूल में अपने आस पास के बनों के क्षेतर की देखवाल भी करें और पौदों को और बनों की सुरक्षा में अपना योगदान भी ऐसे ही लेटिस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर स्लिक कर बेल आइकोन को दबाए